हेलो फ्रेंड्स वेलकम एक्टोर चैनल माइन नेम इस प्रभाकर मंदल यू आर वाचिंग डेसन यूट्यूब चैनल तो है गईस महाई एपिसोड का नमर फॉर्ड एपिसोड पर आप लोग का बहुत-बहुत स्वाग आते तो है गईस आसकी वीडियो पर हम लोग एक से प्रेवाले के पार में बात करने की नम है गोकुत आप लोग पहले भी देखा हूगा तो का आज हम लोग गोकु का 3D करेक्टर की बार में बात करने वीडाद है Reghes प्रे लिग निक बेसे क्रेस्ट और इस 3D character को download कर लो और यहाँ पर तो एक twist app ही है क्योंकि वाइस जब आप लोग इस 3D character को download कर लोगे तो basically वो एक zip file पर download होगा तो guys उस zip file को run करने के लिए वहाँ पर मांगेगा एक password तो guys जब तक आप लोग उस password को enter नहीं करोगे तो तब तक वो file open नहीं होगा तो guys password कहाँ पर मिलेगा basically इस वीडियो को सुड़ू से end तक देखते जाओ password आप लोग को मिल जाएगा तो guys वीडियो आगे बढ़ाना से पहले मैं आप लोगो बता दू कि guys अगर आप लोग इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हो तेर जल से जल चैनल को सब्सक्राइब कर लो क्योंकि guys asi free 3D characters free 3D models आता रहेगा क्योंकि भाई एक महा episode शुरू हो चुका है already three episodes हो चुका है और अगर आप लोग बागी सारे 3D episodes अगर नहीं देखे हो तो link नीचे description पे दिया वाए सारे के सारे episodes देख लो and सारे के सारे free 3D characters और models download कर लो so subscribe now और guys subscribe करके bell icon को press कर दो और all notification को on कर दो थाकि मैं जब वीडियो अपलोड करू आपके पास notification पहुंचे और फ़र से आप लोग characters या models को download कर लो so subscribe now तो भाई वीडियो को आगे बढ़ाते हैं तो simply guys यह जो character है इसको आप लोग blender पे यूश्ट कर सकते हो माया पे यूश्ट कर सकते हो और guys unity unreal engine और भी एसे बहुत सारे software से जहां पर आप लोग यूश्ट कर सकते हो बेसिकली जीन जीन software पर fbx नेम की जो format यह जहां जहां पर मतलब जिस जी software पर यूश्ट होता है आप लोग सारे के सारे software पर यूश्ट कर सकते हो बेसिकली यह तो 3D character मिलेगा यह मिलेगा fbx format पर तो guys आप लोग उसको blender पर किसे open करोगे वो मैं देखा देता हूं और guys उस character पर क्या क्या चीज़े मैं सारे के सारे चीज़े दिखा देता हूं वीडियो को सुरू से यह तक देखते जाओ तो चलिए स्टुरू करते हैं और blender को फर्ट से open कर लेते हैं और guys blender पर मैं character को import करने से पहले मैं आप लोग एक चीज़ बता देता हूं कि जब आप लोग guys इस 3D character को download करोगे तो कुछ इस तरीके का exit file download हो जाएगा और guys इस file की अंदर क्या क्या चीज़े हैं वो मैं आप लोग को दिखा देता हूं तो जब आप लोग इस 3D character को download करोगे तो यहां पर guys आप लोग देख सेकतों यहां पर है goku fbx blender rig और नीचे दिया हूं है license और guys जब आप लोग यहां पर goku fbx blender rig पे click करोगे तो guys यहां पर आप लोग को मिल जाएगा texture क्यूंकि guys यह जो character है ना यह basically texture से बनाया हूं तो guys यहां पर आप लोगो texture मिल जाएगा और यहां पर fbx main character तो simply हम लोग यहां पर बहार पर click करेंगे and a press करके सारे चीज़े select हो गया और अभी हम लोग इनको delete कर देते हैं और guys उस character को आप लोग blender पर कैसी import कर सकतो वो में दिखा देता हूं और guys आप लोग जो कोई भी software से use करते हो simply जाओ import बटन पर और guys यहां पर देखो fbx fbx यह पाला option है या फिर नहीं अगर है तो फिर आप लोग के पास Maya हो 3ds Max हो Unity हो Unreal Engine हो कोई भी software पर आप लोग इस 3D character को use कर सकते हो तो basically यह तो blender पे available है तो यहां पर fbx पे click करो और जाओ अपना file पर जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहां पर मैं आगया अपने file पर मैं अधर मैं आगया और guys यहां पर आप लोग देख सकते हो यहां पर uggti मैंना मैं यार कोई भी नेम दे चुगा हूं तो यहां पर यह वाला जो character है fbx वाला इसको select कर लो और यहां पर simply click कर दो import fbx यहां पर click कर दो और guys यहां पर वो character आ जाएगा तो यहां पर zoom less कर दो और guys आप लोग देख से तो यह character basically बहुत बढ़ा character है तो guys अगर आप लोग character को छोटा या बढ़ा करना चाहते हो तो यहां पर इसका रीक को select करो और guys press करके आप लोग इस character को छोटा या बढ़ा अपने मर्जी से कर सकते हो तो मैं इनको थोड़ा सा छोटा कर लिया और basically guys यह जो character है यह अभी solid remote पर है तो हम लोग अभी z press करेंगे and जाएंगे material preview पर color देखने के लिए कि character पर color के साहे cloth color के साहे hair color के साहे body color के साहे तो guys अभी आप लोगों ने देखा कि character जो ही वो finally material preview पर आ चुका है और guys आप लोग यहां पे देख सेकते हो character की color बगड़ा के साहे बिलकूल एक 3D character मिल जाएगा Rick के साहे तो guys ए character बिलकूल free है link नीचे description पर दिया आवा यह link पर क्लिक करो और फट से एक character को download कर लो तो guys आप लोग कुछ इस प्रोसेस से blender पे इस character को import कर सकते हो और guys मालो इस character पे जो color बगड़ा है यह color नहीं show कर रहा है मतलब पिंक color की है मतलब मैं क्या बताओ missing files से missing images से तो उनके लिए क्या करना पड़ेगा simply files पे जाओ और यहां पे जाओ extreminal data और यहां पे find missing files यहां पे missing files तो guys यहां है color आ जाएगा अगर यहां पे color नहीं रहेता है तो basically mean रहे हैं तो यहां पर color को on कर लो तो इन्हों को ओने करते ही आप लोग देख सकते हो द्रप्वत रशेचे है और पर इतनी सारे जगह पर रिग बैठाए हिए वह बिथ से आप लोग कोई भी हिस्टे को CONTROLE कर सकते Haum लाइक आप लोग देख सकते हो अगर मैं इनका HAND बाला Broots हो सिलेट करता हूँ तो इनका HAND CONTROL होड़ाएं और और लिख को आप लोग के से टाइम लाइन पेouleट कर सकते हो तो basically यहां पर timeline को ऊपर करो और इनका auto keyframe mode को on कर दो और यहां से कोई भी bond को select कर लो मालो में यहां से middle भाला bond को select करता हूँ और आर प्रेस करके एक बार इधर होगा 20 पे उधर होगा और 40 पे यहां पर आजेगा तो guys आप लोग कुछ इस प्रोसेस से यहां पर timeline की फ्रेम्स बेठा सकते हो तो मैं simply इनको delete कर देता हूँ तो guys आप लोग कुछ इस प्रोसेस से timeline की फ्रेम्स को बेठा सकते हो और guys आप लोग देखी सेकते हो guys केसर रिग बगड़ा बेठा या हुआ है और गोकु का 3D करेक्टर है और guys गोकु का 3D करेक्टर का मेरे पास एक ओर करेक्टर है तो मैं आप लोग को वह भी करेक्टर दे दूंगा विल्कुल फुरी पे तो वह अभी कामिंग सुन है So hey guys अगर render engine की बात करें तो आपको डू टाइपस की render engine मिलेगा एक तो EV और दूशरा Cycles तो आप लोग वह घरच्पर के रेंडर कर सकतो EV, Cycles मैंने आप लोग को बता दिया कि अगर आप लोग इस क्लोट का कालर को चेंज करना चाहते हो तो यह सारे चीज़े टेक्सर से बनाया हुआ है तो यहाँ पे एक्स्रीमल डाटा पे जाके वह आप लोग फाइंड मीसिंग इमेज़ेस करके रिकवर कर सकते हो कालर्स को आप लोग करके बाड़ी कि करेक्टर का पासवर्ड किया है तो भाई ध्यान से सुनो पासवार्ड और पासवार्ड बताना से पहले मैं आप लोग को बता दू कि चैनल को सब्सक्राइब करो तो subscribe नाओ आप लोगो बहुत सारे free 3D characters मिलने वाला है मतलब subscribe करके bell icon का all notification को on कर दो बहुत सारे free 3D models or free 3D characters मिलेगा तो basically जाल लेते हैं इस character का password किया है So guys मैं basically इस file को मतलब download करने के बाद आप लोग को किस process से इनको आप लोग finally open करोगे मैं वो एक process दिखा देता हूं तो मैं अभी इसको cut कर लेता हूं और guys जैसे कि मैंने बताया था कि जब आप लोग इस 3D character को download करोगे तो कुछ इस तरीके के एक zip file download हो जाएगा तो simply यहाँ पे इस file को select करो right click करो और इनको कर दो extract files तो guys extract file और यहाँ पे ok तो guys जब आप लोग इनको extract files करोगे तो यहाँ पे मांगेगा enter the password तो enter password क्या है password क्या है तो basically इनका password है 9672 ध्यान चे सुनो 9672 तो यहाँ पे हम लोग password को enter कर देते है 9672 यह है इस file का password तो simply यहाँ पे कर दो ok तो हो गया extract file हो गया character आ गया तो simply यहाँ पे देख सकते हो यहाँ एक ओर फाइल आ चुगा है यहाँ पे क्लिक करो फिर से क्लिक करो तो guys यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आ चुगा है इस character को आप लोग अमने प्रोजेक्ट पे या फिर कोई भी इनिमेशन वीडियो पे बिल्कुल फ्री उस कर सकते हो विदाउट किसी वाटर मार्क की मतलब guys इस character के अंदर तो कोई वाटर मार्की नहीं है तो guys आप लोग अप बिल्कुल फ्री इस character को यूज़ कर सकते हो अपने मर्दी से जहां पे भी मर्दी यूज़ करो और guys फाइल का password बगड़ा जो था मैंने आप लोग को बता दिया और characters रिलेटर जितने भी सारे चीज़ था मैंने बता दिया So hey guys मैं आप लोगो एक और बता दू कि guys ये जो 3D character है बेल्कुल free है link नीचे description पे दिया हुआ ये link पे click करो और ये free 3D character को download कर लो So hey guys I hope ये वीडियो आप लोगो पसंद आया होगा तो पसंद आया है तो like करो एंड इस वीडियो को जाता से ज्यादा स्यार करो ताकि guys सारे के सारे वीवर्स की पास पूंच जाया ये character और guys वो लोग भी free 3D characters को use कर सके So video को जाता से जादा श्यार करो और ये से ही और भी बहुत सारे free 3D models और free 3D characters पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करो And bell icon press कर दो और ये bell icon का all notification को on कर दो ताकि जट से में video upload करो और फट से आप लोग डाउनलोड कर लो character को So, मिल दे नेक्स वीडियो वेफ बाई बाई बाई